भारत के प्रधानमंत्री narendramodi ने sanatan dharm के लिए अभी तक क्या किया है और अब उन्हें और क्या क्या करना चाहिए, इसके बारे में बताया रितेश्वर महाराज ने। जरा ध्यान से सुनिएगा।
अपने यशस्वी और sanatan dharm के और ह्यूमैनिटी के और भारत माँ के सच्चे सपूत श्रीमान narendramodi जी से एक ही इच्छा रखता हूँ कि वो सनातन विद्या बोर्ड तो बना ही दें, अमर तो हैं ही, अमर रहेंगे सदा।
हम्म।
और अभी तो बहुत साल उनको इस पृथ्वी पर रहना है, वो चिरायु हों, दीर्घायु हों, वो शतक अभी, अभी तो वो शतक आएगा, उनको बहुत समय तक भारत माँ की सेवा करनी है।
हम्म।
वो भारत माँ के अद्भुत लाल हैं, उनके ऊपर उम्र का कोई प्रभाव नहीं है।
हम्म। हम्म।
वो श्री कृष्ण भगवान की तरह मैंने कहा नहीं कि बचपना कभी जाएगी नहीं, तो शिशुत्व तो उनके भीतर में है, वो निश्चल प्रकृति उनके भीतर में है और वो भारत के लिए काम करेंगे। तो एक तो ये मैकोले ने जो हम लोगों को बर्बाद कर दिया, हमारी पीढ़ियों को, आप मुक्त करा दीजिए। छोटे-छोटे शिक्षा में रिफॉर्मेशन करने से कुछ नहीं होगा, वो सब कैंसरस बॉडी में तेल लगाने के जैसा है।
हम्म। सत्य वचन।
बॉडी कैंसरस है, क्योंकि खुद मैकोले ने कहा है कि ऐसी विद्या पद्धति दे रहा हूँ, एजुकेशन सिस्टम, कि ये सैकड़ों साल तक मानसिक रूप से गुलाम रहेंगे।
हम्म। हम्म।
अब बताओ, जो मानसिक रूप से देश गुलाम हो उसका क्या प्रगति, क्या विकास, वो क्यों नहीं तनाव में जाएगा और वो तो फिर गुलाम हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो सबसे पहले आधार तो यही है कि जिसने बनाया है उसी अंग्रेज ने ही लिखा हुआ है, उसी आधार पर एक दिन में खारिज कर दीजिए ना। पुलिसिंग व्यवस्था जो 1861 की है, ब्रिटिशों की बनाई हुई, हम अपना बनाते हैं ना सनातन संस्कृति के अनुसार।
हम्म। हम्म। हम्म।
खूब सुंदर, जहां सजा मूल रूप से न हो, सजा के भीतर आत्म सुधार उसका लक्ष्य हो, सजा के भीतर आत्म सुधार लक्ष्य हो, ऐसी पनिशमेंट व्यवस्था बनाते हैं।
हम्म। हम्म।
तो सनातन की व्यवस्था सब अद्भुत है, मानवीय व्यवस्थाएं हैं।
हम्म।
और ये नहीं, और दूसरी तीसरी चीज और मैं कह सकता हूं कि सिविल कोड को लागू कर ही दीजिए।
हम्म।
जनसंख्या का बोझ हम भारतीयों को आपस में लड़ा देगा, हम प्रॉपर्टी की लड़ाई लड़ेंगे, पानी की लड़ाई लड़ेंगे, विश्व युद्ध करेंगे।
हम्म।
तो ये बहुत जरूरी है और मुझे लगता है ये करेंगे।
हम्म।
लेकिन फिर कहता हूँ, शिक्षा बोर्ड अगर नहीं बनी सनातन की, तो आप ऊपर ऊपर पेंटिंग कितना कर लो, पर नींव में दीमक लग चुका है फाउंडेशन में।
हम्म।
तो दीमक वाला नींव हटाकर और नया फाउंडेशन डालने की जरूरत है।
हम्म।
और ये फाउंडेशन सनातन शिक्षा पद्धति होनी चाहिए, आधुनिक विज्ञान के साथ।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि हमारे बच्चे तो अमेरिकन डॉक्टर्स में 18 डॉक्टर हमारे थे कभी, पेंटागन में हमारे बच्चे हैं, कहाँ नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
तो इतनी मेधा है, इतनी प्रतिभा है बच्चों के पास, भारतीयों के पास, वो सब अपनी सनातन विद्यापीठ में लगाएंगे ना, और यहाँ से जो धारा निकलेगी सारे विश्व को प्रकाश देगी, उजाला देगी।
हम्म। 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 हम्म।
चारों तरफ जो अंधकार हैं, लड़ाइयाँ हो रही हैं, झगड़े हो रहे हैं, सब मिट जाएंगे।
हम्म।
ये सनातन ही कर सकता है।